तो अगर आप ये पांच प्रोडक्ट्स अपने साथ Canada कैरी करते हो तो आपको काफ़ी दिक्कतें आ सकती हैं, आपको इमिग्रेशन पे रोका जा सकता है, आपके पैसे बर्बाद हो सकते हैं या फिर आपको काफ़ी इनकन्वीनियंस हो सकती है Canada में। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं ऐसे पांच प्रोडक्ट्स के बारे में जो कि आपको Canada कैरी नहीं करने चाहिए। अब पहली चीज़ जो कि आपको अपने साथ Canada नहीं लेके जानी चाहिए वो है नए इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स। अब पुराने इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स आप अपने साथ Canada लेके जा सकते हो, जैसे कि आपका पुराना फोन या फिर आपका पुराना लैपटॉप। लेकिन अगर आप नए प्रोडक्ट्स परचेस कर रहे हो स्पेसिफिकली Canada लेके जाने के लिए तो वो गलती मत करना। अगर आप नया लैपटॉप ले रहे हो या फिर नया फोन ले रहे हो सिर्फ इस पर्पस के लिए कि चलो यार Canada जाएंगे तो हम नई नई चीज़ें ले लेते हैं क्योंकि वहां पे जाके हम ये सब चीज़ें यूज़ करेंगे, तो ऐसी गलती मत करना, क्योंकि ये सारे प्रोडक्ट्स आपको Canada से लेने चाहिए, क्योंकि Canada में आपको काफ़ी सारे बेनिफिट्स मिलेंगे। नंबर वन, ये प्रोडक्ट्स आपको Canada में सस्ते मिलेंगे, क्योंकि आपको पता है कि इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम्स जो है वो Canada में आ, सस्ते मिलते हैं as compare to India. Number two, आपको जो वारंटी है वो Canada में Canada वाली वारंटी मिलेगी, और इंडिया में आपको कुछ प्रोडक्ट्स ऐसे होते हैं जिसमें आपको इंटरनेशनल वारंटी मिल जाती है, लेकिन बाकी प्रोडक्ट्स में आपको लिमिटेड इंडियन वारंटी मिलेगी, तो वो Canada में उसकी वारंटी वैलिड नहीं रहेगी। तो अगर Canada में आपका फ़ोन वोन ख़राब होता है तो आपको उसकी वारंटी नहीं मिलेगी और आपको पैसे देके सही करवाना पड़ेगा। इससे अच्छा Canada में आके लैपटॉप और फ़ोन लो तो वो ज़्यादा बेटर है। तीसरी चीज़ ये कि आपको जो इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स के साथ जो सॉकेट मिलेगा चार्जिंग वाला वो इंडियन सॉकेट मिलेगा, लेकिन जैसे कि आपको पता है कि Canada का सॉकेट अलग होता है, तो आपको यूनिवर्सल अडेप्टर अपने साथ हमेशा कैरी करते हुए घूमना पड़ेगा और उसकी अलग झंझट रहेगी, उसका आपको एक्स्ट्रा यूनिवर्सल अडेप्टर परचेस करने पड़ेंगे। तो इससे बढ़िया ये है कि इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स आप Canada जाके ही परचेस करो, नए इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स आप इंडिया से मत लेके आना। अब बात करते हैं हमारी सेकंड कैटेगरी की, और वो है रजाई। रजाई जो है काफ़ी लोगों को ये लगता है कि Canada में बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है, माइनस में टेम्परेचर रहता है, तो हम एक रजाई लेके जाएंगे ताकि वहां पे ज़्यादा मतलब ठंड हो तो कोई दिक्कत ना हो। लेकिन एक चीज़ मैं क्लियर कर देता हूं कि Canada में ठंड जो है, जो माइनस टेम्परेचर है, माइनस दस डिग्री माइनस बीस डिग्री, ये रहता है आउटसाइड। लेकिन अगर आप घरों की बात करो तो मोस्टली सारे घरों में सेंट्रल हीटिंग होती है, मतलब घरों के अंदर का जो टेम्परेचर है वो बिल्कुल स्टेबल रहता है। मतलब ऐसे आप हाफ कपड़े भी घरों के अंदर पहन सकते हो और आप बिल्कुल बिल्कुल नॉर्मल रहता है, क्योंकि घरों के अंदर जो है वो हीटिंग होती है। तो इसलिए आपको रजाइयों की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप एक नॉर्मल कंफर्टर या फिर एक ब्लैंकेट ले जाओ, वो ज़्यादा सही रहता है, क्योंकि रजाई एक तो आपका स्पेस बहुत ज़्यादा लेगी आपके बैकपैक में और वेट भी बढ़ाएगी, तो इससे अच्छा रजाई कैरी मत करना। एक और चीज़ मुझे क्लियर करनी है कि काफ़ी सारे लोग कमेंट्स में लिख रहे थे कि पैकिंग की वीडियो बनाओ, तो पैकिंग की वीडियो भी काफ़ी जल्दी आने वाली है। अभी मैं क्या कर रहा हूँ, सारी चीज़ें बाय कर रहा हूँ और पैकिंग ही कर रहा हूँ। एक बार ये पूरी पैकिंग मेरी कंप्लीट हो जाती है तो उसके ऊपर भी ज़रूर वीडियो आएगी, तो उसके लिए भी ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तीसरी चीज़ जो कि आपको Canada नहीं लेके जानी चाहिए वो है मेडिसिन्स विदाउट प्रिस्क्रिप्शंस। अब वैसे तो आप मेडिसिन्स Canada में लेके जा सकते हो, लेकिन उसका आपके पास प्रिस्क्रिप्शन होना नेसेसरी है, क्योंकि आपको पता है Canada में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट रूल्स हैं मेडिसिन्स और उसके प्रिस्क्रिप्शंस को लेके कि आप बिना प्रिस्क्रिप्शन के कोई भी मेडिसिन कैरी नहीं कर सकते। तो जिस भी डॉक्टर के पास आप जाओ या फिर जहां से भी आप मेडिसिन लो, ये चीज़ मैं रिकमेंड करूंगा कि आप अपने जो बुखार होता है या फिर सर्दी होती है या फिर गला खराब होता है या फिर बेसिक जितनी भी चीज़ें होती है ना, इन सब की मेडिसिन अपने साथ ज़रूर कैरी करो, लेकिन इन सारी मेडिसिन का प्रिस्क्रिप्शन ज़रूर ले लेना किसी डॉक्टर से।
ठीक है। और वो प्रिस्क्रिप्शन अपने साथ आपको कैरी करना है जब आप इमिग्रेशन पे भी पास कर रहे होगे और हम जब आप Canada में होगे तब भी। अब चौथी चीज़ जो कि आपको Canada कैरी नहीं करनी चाहिए वो है एक्सेसिव विंटर क्लोथिंग। अब काफ़ी लोग क्या करते हैं कि क्योंकि Canada में बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है तो वो विंटर शूज़ और जो विंटर जैकेट्स होती है हैवी वाली, बिल्कुल माइनस ट्वेंटी डिग्री टेम्परेचर वाली, वो सारी इंडिया में ही परचेस कर लेते हैं। लेकिन मैं ये चीज़ रिकमेंड नहीं करूँगा क्योंकि एक तो Canada में अगर आप जाके यही सेम चीज़ें परचेस करोगे तो आपको बेटर क्वालिटी मिलेगी, क्योंकि वो वहाँ के टेम्परेचर और वहाँ के एनवायरनमेंट के हिसाब से अडेप्टेड चीज़ें आपको मिलती हैं। अगर आप जैकेट्स परचेस कर रहे हो या फिर विंटर शूज़ परचेस कर रहे हो तो वो आप Canada में आपको बढ़िया क्वालिटी के मिलेंगे ऑब्वियसली। तो आप इंडिया से ये चीज़ें परचेज मत करना। ज़्यादा से ज़्यादा आप एक या दो जैकेट्स ले जाओ जो विंटर जैकेट्स होती हैं, लेकिन ज़्यादा जैकेट्स या फिर पूरे आउटफिट्स ही मत भर लेना जो कि आपको Canada में चाहिए होंगे। तो मैं तो ये रिकमेंड करूंगा और मैं पर्सनली भी यही कर रहा हूँ कि इंडिया में कम से कम शॉपिंग करो ताकि आप Canada में अपने बजट को यूज़ कर पाओ और बेटर चीज़ें ले पाओ। तो अगर आपको इस वीडियो में कोई डाउट है या फिर अगर आपको मुझसे बात करनी है या फिर कोई क्वेश्चन पूछना है तो आप मुझे Instagram पर मैसेज कर सकते हो। मेरी Instagram की आईडी यहाँ पे आ रही होगी और मैं सारे मैसेजेस का रिप्लाई कर देता हूँ, तो मुझे फॉलो भी जरूर कर देना Instagram पे। तो आखिरी चीज़ जो कि आपको Canada कैरी नहीं करनी चाहिए वो है किचन के आइटम्स। अब यहाँ पे मैं सारे आइटम्स की बात नहीं कर रहा, मैं आपको कुछ आइटम्स के बारे में बता रहा हूँ। सबसे पहली चीज़ आती है फिर कंज्यूमेबल्स, जो कि काफ़ी लोग जो है आटा, राजमा, चावल और दाल, ये सारी चीज़ें ना बहुत ज़्यादा ज़्यादा पैक कर लेते हैं क्योंकि भाई Canada जा रहे हैं तो हम इंडियन मसाले भी और देसी घी भी और ये सारी चीज़ें हम और अचार भी, ये सब हम Canada लेके जाएंगे। लेकिन Canada में अगर आप किसी भी इंडियन स्टोर पर जाते हो ना तो ये सारी चीज़ें आपको ईजिली मिल जाती हैं। तो आपको बहुत ज़्यादा स्टॉक पैक नहीं करना है, ऐसा नहीं कि आपने दो दो तीन तीन किलो की चीज़ें पैक कर ली सारी। तो आखिरी चीज़ जो कि आपको Canada कैरी नहीं करनी चाहिए वो है किचन आइटम्स। अब यहाँ पे मैं सारे किचन आइटम्स की बात नहीं कर रहा, मैं आपको बता देता हूँ मैं कौन कौन से किचन आइटम्स की बात कर रहा हूँ, क्योंकि बेसिक यूटेंसिल्स और कुकर हो गया और फ्राई पैन हो गया और ये सब चीज़ें तो आपको लेके जानी है, लेकिन जो चीज़ें आपको नहीं लेके जानी या फिर जो चीज़ें आपको लिमिटेड लेके जानी है वो चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। तो लोग क्या करते हैं कि बहुत सारी चीज़ें लेके चले जाते हैं, जैसे कि आटा ले लिया बहुत सारा, राजमा, चावल, दाल, अचार, देसी घी, इंडियन मसाले। लोगों को लगता है कि ये सारी चीज़ें Canada में मुश्किल से मिलेंगी या फिर ये कुछ ऐसी चीज़ें जो कि अगर आप इंडिया से लेके जाओ तो ज़्यादा बेटर है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आप किसी भी Canada में इंडियन स्टोर पे जाते हो तो आपको ईजिली अचार और ये देसी घी और ये सारी चीज़ें, इंडियन मसाले, ये सब अवेलेबल हो जाएगा। तो आपको इंडिया से लाने की ज़रूरत नहीं है। इंडिया से आप इतना स्टॉक पैक करो ताकि आप अपने दस या बारह दिन स्टार्टिंग के निकाल लो, उसके बाद तो आप शॉपिंग करोगे Canada में। Canada में हर दो हफ्ते में लोग शॉपिंग करने चले जाते हैं, ग्रोसरीज परचेज करने चले जाते हैं, तो आप वहां से जाके ये सारी चीज़ें परचेस कर सकते हो। तो दो हफ्ते का सामान रखो, इतना सामान रखो कि आप दो हफ्ते में उसको यूज़ कर लो। ज़्यादा लाइक पूरे साल का स्टॉक भर के लाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये सारी चीज़ें आपको ईजिली Canada में मिल जाएंगी। और दूसरी चीज़ अब जिसकी मैं बात करने वाला हूँ वो भी किचन से रिलेटेड ही है, वो ये है कि आप जितने भी प्लेट्स रखते हो, जितनी भी क्रॉकरी रखते हो, वो सारी भी ज़्यादा मत रखना, क्योंकि ऐसा नहीं है कि वो Canada में बहुत ज़्यादा महंगी है, वो भी आपको Canada में काफ़ी सस्ते प्राइस से मिल जाएंगी। अब जैसे कि Canada में एक स्टोर है डॉलरामा करके, वहाँ पर आपको काफ़ी सस्ते में चीज़ें मिल जाती हैं, जैसे कि आपकी क्रॉकरी जितनी भी हो गई, प्लेट्स, फोक्स, स्पून, बाउल्स और जितनी भी चीज़ें हैं ना, ये सारी आपको Canada में काफ़ी सस्ते में मिल जाएंगी इस टाइप के किसी स्टोर में। तो आप ये सारे आइटम ज़्यादा मत कैरी करना, थोड़े लिमिटेड क्वांटिटी में कैरी करना। ऐसा नहीं कि भाई पूरा किचन ही बना के Canada ले गए या फिर आठ या दस प्लेटों का सेट ले लिया और वही Canada ले गए। बिल्कुल लिमिटेड आइटम्स कैरी करो, क्योंकि एक तो आपके लगेज की स्पेस बचेगी और आपको Canada में आइटम्स मिल रहे हैं तो क्यों भाई इंडिया से लेके जाने। तो अगर आपको वीडियो से कुछ नया जानने को मिला या फिर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और ये तो थे वो पांच आइटम्स जो कि आपको Canada कैरी नहीं करने चाहिए। वैसे मैंने एक और वीडियो बनाई है ऐसे दस आइटम्स के बारे में जो कि आपको इंडिया से ही परचेस करके Canada लेके जाने चाहिए, आप वो वाली वीडियो यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। और मैंने एक और वीडियो बनाई है जिसमें मैंने आपको सारे डॉक्यूमेंट्स के बारे में बताया जो कि आपको Canada कैरी करने हैं। अगर आपको नहीं पता कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स इमिग्रेशन पे यूज होंगे या फिर कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको Canada कैरी करने हैं, तो मैंने पूरे थर्टी डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट एक बनाई है, वो डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट आप यहाँ पे जाके चेकआउट कर सकते हो। ये वाली वीडियो भी जरूर देख लेना, काफी इंफॉर्मेशनल और काफी इंपॉर्टेंट है। तो बस इस वीडियो में बस इतना ही। This was Samarjeet signing off.